आज के इस वीडियो लेक्चर में आप सभी का स्वागत है यह वीडियो लेक्चर हमारे पिछले वीडियो लेक्चर को इस इशू इन डा डिजाइन आफ को जन्रेटर की सीरीज को कंटिन्यू करते हुए जो रिमेनिंग इशू थे उन टॉपिकों को डिसकस करेगा तो चलिए शूरू कर लेते हैं सबसे पहला जो हमारा रिमेनिंग इशू था वो था मैमूरी मैजेजमेंट घईसlt memory management is used for mapping of the source program to runtime memory runtime memory याने जो भी आपने code लिखा है उसमें हमारे versatile variables रहेंगे कुछ functions आप use करेंगे call procedure use करेंगे तो इनकी mapping होना चाहिए runtime environment में तो runtime memory में इनकी क्या होना चाहिए mapping होना चाहिए तो हमें memory management की जरूरत पड़ेगी जैसे एक example अगर मैं लिखता हूँ जैसे मान के चलिए कि मैंने लिखा है integer integer a बराबर टू तो इससे हमें यह पता चला कि इंटीजर टाइप का इंटीजर डेटा टाइप का हमने एक variable लिया जिसको हम A से denote कर रहे हैं और इसका एक static value हमने दे दिया two clear अब इसके detail information जो है हमको कहा store होगी जैसे कि हम अपने पिछले video lecture में unit number one में cover कर चुके हैं कि इसकी full flashed information जो है हमको symbol table में मिलेगी कि यह कहां पर है एक किसके साथ map हो रहा है एक किसके साथ deal करेगा तो आगे मान के चलिए कि यह मैंने लिखा एक code c c equals to a plus 10 अगर मैं यह लिखता हूं तो यहाँ पर a की value की information कहां से मिलेगी a की value की information हमको symbol table से मिलेगी symbol table जो है इसका data type कितना है इसको memory कितनी जरूरत पड़ेगी यह computation क्या होगा यह operator सही है कि यह sequence सही है के नहीं इस सारा का सारा काम जो है वो हमको memory management through symbol table के mapping के through हमको दे सकता है और symbol table जो हम जानते है it is used for storing the information about declaration of syntax जिस तरह से आप declaration करेंगे syntax का declaration क्या है उसका data type क्या है variable used in the code यह particular a code में कहां कहां use हो रहा है किन के साथ use हो रहा है type along with the address information इसकी जो information कहा है address information क्या है these all the related information related address it is already stored in the symbol table इसी लिए हमको proper memory management की ज़रूरत पढ़ती है अब दूसरा जो हमारा जो design जब हम code generator design करें तो हमें ध्यान में रखना है वो है instruction का selection याने instruction का selection कि आप proper instruction को select करें किसी भी code के लिए तो एक example हम देख लेते हैं यहाँ पर जैसे मान के चलिए हमारे पास एक expression है जो expression है a equals to b plus c a equals to b plus c अब इसके लिए अगर हम code बनाते हैं तो देखिए क्या बनेगा सबसे पहले आप move कर लीजे move कर लीजे किसको move करेंगे आप b को कहां पर register r0 में आपने इसको move कर लिया फिर आप क्या करते हैं फिर आप एक add operator जो है वो आप apply करिए add assembly code का notation है इसको आप apply करिए c पर okay c किस मुझा है किसके साथ apply होगा और 0 के साथ apply होगा क्यों कि आई 0 के साथ कि सकते हैं तो इसका important क्या है इसका importance क्या है तो instruction selection is good for improving the efficiency of code generation, तो यह क्या करते हैं, यह code generation की efficiency को increase करते हैं, जब compiler काम करता है, ओके, आगे हम और देख लेते हैं, इसमें अब issues क्या है, कहां पर हम इसको optimize कर सकते हैं, कि नहीं कर सकते, तो एक example देखते हैं, कि जैसे हमारे पास x equals to y plus z है, और w equals to हमारे पास x plus s है, अब इसका हम अगर code लिखने बैठते हैं, तो code हम लिखते हैं, move करिए आप किसकी value को, y की value को r0 पर, ok, move किया, y की value r0 पर चली गई, फिर आप क्या करिए, add कर दीजे, किसको add कर दीजे, आप यहाँ पर add कर दीजे, z को, किसके साथ r0 के साथ, अभी आगे और देख लेते हैं move कर दीजे आप, आप move कर दीजे, किस value को, यह वाली जो value आई है, r0 की value को, कहाँ पर move कर दीजे, x पर, तो यह कितना code बना, यह code बना हमारा, x equals to y plus z, याने, अब r0 के पास क्या value है, यह पूरी computed value हमारे पास आ गई, अब हम नीचे बात करते हैं, नीचे याने, अब हम इस set of code को लिखते हैं, तो सबसे पहले आप क्या करिये, move करिये, किस को move करेंगे, आप x को move कर दीजे, x को move कर दीजे, कहाँ पर r0 पर move कर दीजे, फिर आप क्या करेंगे, आप addition apply करेंगे addition आपने apply किया किसके साथ apply किया s के साथ और किसको store करेंगे r0 पर store करेंगे and finally आप क्या करेंगे इसको move कर देते हैं कहाँ पर r0 को और कहाँ पर move हो जाएगा यह जो code बना हमारा यह बना w equals to x plus y अब देखिए गाइस यहाँ पर these kinds of two things तो इसको हम अगर optimize कर दे correct selection of code लिख दे तो हमको क्या मिल सकता है हमको एक optimized code मिल सकता है तो no need to write the redundant code इसलिए कहा गया है कि instruction selection जो है वो correct code sequence को बताता है और improve करता है compiler की execution efficiencies को यहाँ पर यह जो दो code है इन में से हम कोई एक code लिख सकते है तो जो redundancy है उसको हम यहाँ पर remove कर सकते है ओके फिर आगे बाद आती है register allocation की तो register allocation guys जैसा कि हमने labeling algorithm की माद्यम से देखा था कि हम अपने three address code के लिए जो भी हमने बनाया है उसका हम tree बनाते थे deck बनाते थे और उसमें labeling algorithm apply करके minimum count of register के उस particular code segment के लिए कम से कम कितने register की जरूरत पड़ेगी उनका count हम निकाल लेते थे अब बात आती है कि minimum register of count तो निकाल लिया तो अब हम उसको allocate करना है तो register allocation यहाँ पर important challenging issues हो जाता है जब हम designing का काम करते हैं compiler की code generator को तो register allocation it select the set of variable याने variable यहाँ पर x है z है यह है इनको आप कौन सा register allocate कर रहे हैं तो जैसे मैंने यहाँ register allocate कर दिया r0 यहाँ r0 कर दिया यहाँ पर r0 r0 okay कि आप कौन सा register जो है वो assign कर रहे हैं और register यहाँ पर allocate कर दिया फिर register assignment तो register assignment we have to choose the appropriate specific register for the variable अब इसके लिए कौन सा appropriate specific register suitable है आप उसको select करें तो यहाँ दो चीज़े हमको ध्यान रखना है पहले चीज़ ध्यान रखना है register को allocate करना यहने register allocation it is select the set of variable will rise in the register और register assignment we choose the appropriate specific register for the variable okay next जो है वो है आपका choice of evaluation तो choice of evaluation का मतलब क्या होता है guys order is effect यानि जो भी choice of evaluation आप जैसे हमने यहाँ पर इतने सारे code लिख दिये है it is also effect the efficiency of target code अगर हम इसी code के साथ यह इस code के साथ compiler में काम करेंगे तो execution efficiency obviously थोड़ी सी high होगी as compared to अगर हम इस code segment को remove कर देते हैं तो जो compiler की execution efficiency होगी वो थोड़ी सी less होगी इनके comparison में तो choice of evaluation so it is this is the order to effect the execution of target code computation तो आशा करता हूँ आपको यह video समझ में आया होगा thank you so much watching this particular video we will meet again in the new video lecture take care bye bye कर दो आपको अपको आपको होगी इस लादा आपको यादो होगी लादा आये ओस्गर